अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं खैरियत से होंगे आप सभी और आप लोगों की दुआओं की वजह से मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। दुआ करते हैं अल्लाह सभी को ठीक रखे, खुश रखे और आबाद रखे और हर तरह की परेशानियाँ, हर तरह की बीमारियों से बचाए, आमीन। तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने लगी हूँ Raw Mango Juice की रेसिपी। तो Raw Mango Juice की रेसिपी बहुत ही कॉमन है, बहुत लोग बहुत तरह से बनाते हैं, बट मैं जिस तरह से बनाती हूँ वही आप लोगों के साथ शेयर करने लगी हूँ। तो इंग्रेडिएंट्स भी बता देते हैं। तो रॉ मैंगो तो ऑब्वियसली लगेगा, उसके अलावा जो जो चीज़ लगेगा वो है chaat masala, black salt, sugar, green chilli and ice और रेड मिर्च पाउडर एंड सॉल्ट लगेगा गार्निशिंग के लिए। तो मैंगो का जो स्किन है वो मैंने निकाल दी और मैंगो को मैं रफली चॉप कर रही हूँ। आप लोग अपने मर्ज़ी के अनुसार चॉप कर सकते हो क्योंकि ब्लेंड ही हो जाएगा। और इसके अंदर सीड भी आ गया है तो सीड भी निकाल देते हैं। और ऐसी रेसिपी ना बहुत ही आसान रेसिपी है, बहुत ही जल्दी झटपट बन भी जाते हैं और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। और सबसे बड़ी बात है बहुत कलरफुल बनते हैं, तो बच्चे लोगों को ना बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और हम लोग जब बाहर धूप में निकलते हैं तो आने के बाद थक जाते हैं, तो ऐसी जूस पीने से थकान भी दूर हो जाते हैं। पर्सनली मेरी तो होती है। तो मिक्सी के जार के अंदर मैं कटी हुई मैंगो डाल दी और एक बड़ा साइज़ मैंगो के लिए मैंने फोर टीस्पून शुगर डाल दी और ब्लैक सॉल्ट हाफ चम्मच के करीब और चाट मसाला भी हाफ चम्मच के करीब और ग्रीन चिली दो डाल रही हूँ। आप लोग चिली का क्वांटिटी कम भी कर सकते हो और आइस अपने हिसाब से डाल रही हूँ। और एक चीज़ मैं बताना भूल गई, वो है कोरिएंडर लीव्स को मैं पेस्ट बना के क्यूब बना के रखती हूँ, तो उसी का ही दो क्यूब मैं डाल रही हूँ। आप लोगों के पास फ्रेश कोरिएंडर लीव्स हो तो वही डालना। ये डालने से क्या होता है, फ्लेवर भी अच्छा देते हैं और कलर भी नेचुरल सा एक कलर भी अच्छा आते हैं। तो पानी डाल दी, इसे ब्लेंड कर लेते हैं। तो ब्लेंड कर ली और गिलास के ग्लास के किनारों के चारों तरफ मैंने फिंगर की मदद से पानी लगा दी और रेड चिली पाउडर और सॉल्ट जो मैं मिला के रखी थी ग्लास के चारों तरफ और लगा दी। ये सिर्फ दिखने में अच्छा लगने के लिए और कुछ भी नहीं। तो सर्व कर देते हैं। और इससे पहले भी एक बार मैं सर्व कर दी क्योंकि मेरे घर में कोई आ गया था, तो आ, मैंने पीक उठा के रख दी उसी ग्लास का भी मग में मैं सर्व की थी, तो वो भी आप लोगों को दिखाऊंगी ताकि आप लोगों को पता चले एक बड़ा साइज़ मैंगो में कितना जूस बनते हैं। तो ऐसे ग्लास का साइज़ हो तो तीन ग्लास बनते हैं और बड़ा साइज़ हो ग्लास का तो दो ग्लास बनते हैं। तो हमारा Raw Mango Juice बनके तैयार हो गया है। आप लोग भी ऐसी रेसिपी ज़रूर ट्राई करना।
और कमेंट में बताना कैसी बनी थी। तो माशाल्लाह कलर भी कितना अच्छा आया है, आप लोग देख सकते हो। तो आज का रेसिपी आप लोगों को ज़रा सा भी अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को, कमेंट करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट कोई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अच्छे रहना, खुश रहना, तंदुरुस्त रहना। Love you guys, take care, bye bye, अल्लाह हाफिज़।